अरे मोन दादा आप साप करते रहोगे और लोग कच्रा करते रहेंगे अरे कुछ ने होगा इस देश का देखा हाँ हो सकता है बस थोड़ी और सपाई करने पड़ेगी कैसे यह आपका खत आया है किसका है किसे भारत ने भेज़ा है भारत हमारा गाव में तो कोई भारत है नहीं मैं किसी भारत को नहीं जानती पर लोग शायद कोई पहचान वाला हो सदर प्रणाम शायद आप मुझे पहचानते नहीं हो पर मैं आपको जानता हूँ बहुत करीब से कई बार कई जगह ओपर हम मिल भी चुके हैं और हर मुलाकास एक याद बनती के याद है जब वह मिश्रा की बीवी जब तो इसे एक वुड़ा फेक रही थी तब आपी ने तो उसे डटा था कांधी चौराय के सामने वाली दिवार पर जब आदमी थोग रहा था तब आप ही ने तो उसे रोका था किसी दूसरे ने फेका हुआ कचरा जब आपने उठा कर कचरे के डिब्बे में डाला था ना तब मुझे बड़ा गर्ब महसूस हुआ था कि आज का नौजवान भी मेरी इतनी कदर करता है आपके बहुत ऐसाने मुझ पर नहीं तो बला कौन सो श्टा है इन चोटी-चोटी बातों के बारे में मैं शुक्र गुजारू आपका मेरी इतनी इज़त करने के लिए मैं शुक्र गुजारू मेरी तरक्की के खातिर आपके इस छोटे कदम के लिए मैं शुक्र गुजारू मुझे महान बनाने के लिए आपका प्रीय भारत थी सच्बत बताओ मौन दादा मतलब मुझे नहीं लगता कि इतनी आसानी से मुभारा को मोन दादा अरे अपना दिल साब हो रहा है हां पर आओ रहे खत देना बाकी है अब कौन यह आपका खत आया है किसी भारत में बेजा है हाँ हाँ कर दो हाँ झाल झाल